सुप्रभात बच्चों, मैं आपकी हिंदी विषय की अध्यापिका arti sharma. बच्चों, आशा है आप लोग घर पर रहकर सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज मैं आपको हिंदी व्याकरण की किताब में से पाठ 19 अलंकार पढ़ाने व समझाने जा रही हूँ। यह कक्षा सात व आठ दोनों के लिए उपयोगी है। आप सभी इसे ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे। तो बच्चों, अब हम पाठ शुरू करते हैं। तो बच्चों, अलंकार। अलंकार क्या होते हैं, ये आज हम इस पाठ में समझेंगे। अलंकार का अर्थ है आभूषण या गहना। जिस प्रकार एक नारी जब आभूषण या गहनों से सुसज्जित हो जाती है तो उसकी सुंदरता बढ़ जाती है। ठीक बच्चों, उसी प्रकार से भाषा को अलंकृत करने पर उसकी काव्यात्मक सुंदरता बढ़ जाती है, यानी उसके काव्य में सुंदरता आ जाती है जब उसमें अलंकारों का प्रयोग हो जाता है। तो बच्चों, अभी हमने अलंकार की परिभाषा देखी। अब हम देखते हैं अलंकार के कितने भेद होते हैं। अलंकार के दो भेद होते हैं, शब्दालंकार और अर्थ अलंकार। शब्द अलंकार, जब किसी काव्य की सुंदरता उसमें प्रयोग किए हुए शब्दों के कारण हो तो वहां पर शब्द अलंकार होता है। तो बच्चों, समझ में आया? जब किसी काव्य की सुंदरता उसमें प्रयोग किए हुए शब्दों के कारण, जैसा कि उसके नाम से भी अपन परिचित हो रहे हैं, शब्द अलंकार, उसका नाम क्या है? शब्द अलंकार। तो शब्द अलंकार से हम समझ सकते हैं कि जब किसी काव्य की सुंदरता उसमें प्रयोग किए हुए शब्दों के कारण हो तो वहां पर शब्द अलंकार होता है। शब्द अलंकार के भी उपभेद होते हैं। तो शब्दालंकार के निम्न जो उपभेद हैं उनके बारे में भी हम बच्चों जान लेते हैं। तो पहला है अनुप्रास अलंकार। जहां एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार आए वहां अनुप्रास अलंकार होता है। तो क्या जाना बच्चों हमने यहाँ पर अनुप्रास अलंकार में, जहां एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है, यानी कि एक ही वर्ण बार बार प्रयोग हो रहा है, बार बार आ रहा है, वहां पर हम जान लेंगे कि अनुप्रास अलंकार होता है या हो रहा है। उदाहरण के लिए देखते हैं बच्चों, जैसे तरनी तनुजा तट भाल तरुवर बहु छाए, तो यहाँ ता वर्ण की आवृत्ति कई बार आई है, अतः यहाँ अनुप्रास अलंकार है। जैसा आपने देखा, तरनी में ता आया है, तनुजा में ता आया है, तट में ता आया है, तरुवर में ता आया है, यानी कई बार, एक से कई बार, यानी कई एक से अधिक बार जहां एक ही वर्ण की आवृत्ति होती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है।
यही हम देखते हैं दूसरा उपभेद यमक अलंकार, जहाँ एक ही शब्द की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार आए, किंतु उसका अर्थ भिन्न हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। तो बच्चों, हमने जाना जहाँ एक ही शब्द की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार आए। पहले हमने पढ़ा था कि एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार आए, तब अनुप्रास अलंकार होता है। यहाँ यमक में जहाँ एक ही शब्द की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार आए, किंतु इसमें एक अंतर आया है, किंतु उसका अर्थ भिन्न हो। जब भी आवृत्ति आए तो उसका अंतर, उसका अर्थ बार बार वहाँ अलग हो। तो उदाहरण के लिए देखते हैं बच्चों, तीन बेर खाती तो वे तीन बेर खाती है। यहाँ आप लोग देखेंगे, यहाँ एक बेर का अर्थ है बार बार और दूसरे बेर का अर्थ है बेर फल से। यानी बेर बेर जो हम कहते हैं बार बार किसी शब्द को कई लोग उसे बेर बेर उपयोग करते हैं तो यहाँ पर एक बेर का अर्थ है बार बार और दूसरे बेर का अर्थ है बेर फल से। तो बच्चों, अब हम जानते हैं शब्द अलंकार का आखिरी और तीसरा भेद, श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार का अर्थ है चिपका हुआ, अर्थात जहाँ एक ही शब्द से कई अर्थ निकलते हो, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। तो बच्चों, अभी हमने जाना था अनुप्रास में एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार अनुप्रास अलंकार। उसके बाद हमने जाना यमक अलंकार। यहाँ पर शब्द की आवृत्ति दो से अधिक बार हुई है, किंतु अर्थ भिन्न हो गया है। अब श्लेष में देखते हैं, श्लेष का अर्थ है चिपका हुआ, अर्थात जहाँ एक ही शब्द से कई अर्थ निकलते हो, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। जैसे सुवरन को खोजत फिरत, कवि व्यभिचारी चोर, जहाँ सुवरन का अर्थ है कवि के लिए सुंदर, जहाँ सुवरन का अर्थ है कवि के लिए सुंदर वर्ण वर्ण यानी शब्द। व्यभिचारी के लिए सुंदर स्त्री और चोर के लिए स्वर्ण यानी सोना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है? सुंदर वर्ण के शब्द व्यभिचारी के लिए सुंदर स्त्री और चोर दोनों के लिए यहाँ पर स्वर्ण सोना उदाहरण आया है। अब बच्चों, हम देखते हैं अलंकार का दूसरा भेद, अर्थ अलंकार। जब किसी काव्य की सुंदरता उसके अर्थ से बढ़ जाती है तो वहाँ अर्थ अलंकार होता है। पहला हमने देखा था शब्द अलंकार, जहाँ पर क्या हुआ था बच्चों? शब्दों के कारण उसमें सुंदरता बढ़ी थी तो शब्द अलंकार था। यहाँ जब किसी काव्य की सुंदरता उसके अर्थ से बढ़ रही हो तो यहाँ पर अर्थ अलंकार होता है। अर्थ अलंकार के भी निम्न उपभेद होते हैं। तो पहला भेद है उपमा अलंकार। जब किसी एक व्यक्ति या वस्तु की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से की जाए तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। जैसे वह दीप शिखासी शांत भाव में लीन है। तो बच्चों, यहाँ पर आपने देखा उपमा अलंकार में कि जब किसी एक व्यक्ति या वस्तु की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति से हो रही हो, उपमा दी जा रही हो, तब यहाँ पर उपमा अलंकार होता है। तो बच्चों, अब हम अर्थालंकार के दूसरे उपभेद यानी रूपक अलंकार पर पहुँचते हैं। जब उपमेय और उपमान में तुलना करने पर समानता के कारण अभेद वर्णन हो तो वहाँ रूपक अलंकार होता है। यानी बच्चों, जब उपमेय और उपमान में तुलना करने पर समानता के कारण कोई अभेद वर्णन हो तो वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। जैसे बीती विभावरी जागरी, यानी वो कह रहे हैं कि यहाँ पर बीती यानी रात बीत चुकी है, अब जाग जाओ, सवेरा हो चुका है। अब इसी का हम थर्ड उपभेद यानी तीसरा उपभेद लेते हैं, उत्प्रेक्षा अलंकार। जब काव्य में तुलना के कारण उपमेय में उपमान की कल्पना की जाए तो वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। ऐसे वाक्यों में मानो, जानो, ज्यो आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, यहाँ जब काव्य में तुलना के कारण उपमेय में उपमान की कल्पना की जाए तो वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो जैसे वाक्यों में इनको पहचानने के लिए इन वाक्यों में क्या लगा होता है? मानो, जानो, ज्यो आदि शब्दों का इन में प्रयोग किया जाता है ताकि हम जान सके कि यह उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो उदाहरण देखते हैं, जैसे मानो हवा के ज़ोर से सोता हुआ सागर जगा। तो यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार में मानो, जानो और ज्यो आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, आशा है आज आपने, मैंने जो पाठ पढ़ाया अलंकार, आपको समझ में आया होगा और आप घर पर रहकर अपनी किताब व आपको जो नोट्स भेजे जाएँगे, उनसे इस पाठ का और अभ्यास कीजिएगा। यह कक्षा सात व आठ दोनों के लिए उपयोगी है, दोनों ही किताबों में यह पाठ है। तो आप घर पर स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद बच्चों।